है कि आप लोग इतने कॉन्फिडेंट हैं महाराष्ट्र में एक तरफ, और दूसरी तरफ प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि Sharad Pawar और उद्धव ठाकरे, Sharad Pawar जो है Ajit Pawar को ज्वाइन कर सकते हैं, तो ये कोई मैसेजिंग है, इस, इसको कैसे पढ़ा जाए, इसको कैसे देखा जाए?
मुझे लगता है उन्होंने तो सिर्फ जब Sharad Pawar जी ने घुटने टेक दिए और उन्होंने बताया कि अब हम हमारी पार्टी या छोटी पार्टियां congress में विलीन हो जाएंगी, तो ये स्पष्ट हो गया। और ये बारामती के चुनाव के बाद का, तो ये तो स्पष्ट हो गया कि उन्होंने, उनका अंदाजा आ गया है कि बारामती में सुनेत्रा पवार जी जीत रही है और सुप्रिया सुले जी हार रही है। और उनको ध्यान में है कि उनके पास तो एक ही लक्ष्य है कि कैसे सुप्रिया सुले जी को बचाना।
जी।
तो अब तो ना उनके पास राज्यसभा रहेगी देने के लिए, लोकसभा हार जाएंगे। तो इससे शायद उन्होंने सोचा होगा कि मैं सुप्रिया सुले को congress ज्वाइन करा दूंगा, पार्टी में और कुछ तो रखा ही नहीं है, तो सुप्रिया सुले जी congress ज्वाइन कर देंगे तो वैसे ही उनका जो स्प्लिंटर ग्रुप है उसमें भी कुछ ज्यादा रहेगा नहीं।
जी।
वैसे ही उद्धव ठाकरे जी तो congress की बी टीम बन गए, उनके ही कहने पे, उनके ही सलाह मशवरे पे चल रहे हैं। तुष्टिकरण की राजनीति has become the calling card of Uddhav Thackeray ji, जो कितनी हैरानी की बात है, उन्होंने हिंदुत्व को त्याग दिया, बाला साहेब के सभी मूल सिद्धांतों को त्याग दिया।
इस बार महाराष्ट्र में काफी मुसलमान उद्धव ठाकरे सेना को वोट कर रहे होंगे।
हाँ, आजकल तो मुसलमान वोट्स की राजनीति के पीछे उद्धव ठाकरे जी दौड़ के जा रहे हैं। इसलिए मैंने कहा कि बाला साहेब को तो कितनी तकलीफ हो रही होगी आज के उनके लड़के के व्यवहार को देख के, पर उनको ये भी संतुष्टि होगी कि एकनाथ शिंदे जी ने उनके मूल सिद्धांतों को अभी भी संभाल के रखा है और शिवसेना उनकी इंटैक्ट है। दुर्भाग्य है कि खुद का लड़का ही वो सिद्धांतों को छोड़ गया। लेकिन मेरा मानना है कि जो हमारी नीति है, हमारी महायुति की नीति है, हम मुसलमानों को भी इनवाइट करते हैं। और मैं तो अपने क्षेत्र में देख रहा हूं भारी मात्रा में हमारे मुस्लिम भाई बहन हमारे को समर्थन दे रहे हैं, हमारे साथ हैं। कल भी पूरा एक बड़ा ग्रुप हॉकर्स का आया था मेरे कार्यालय में, उन्होंने सबने कहा मोदी जी ने हमारे ध्यान रखा है, हमें स्वनिधि योजना दी, हमें अलग अलग प्रकार की योजनाओं से लाभ मिला है, ट्रिपल तलाक के कानून कानून से हमारे माता बहनों को सुरक्षा मिली है, हमारी बेटियों की हमें चिंता रहती थी, हमें मोदी जी ने उससे निजात दिलाई बेटियों की चिंता से।
एक डायरेक्ट सवाल आपसे और पूछना चाहूँगा, आपने मुसलमानों की बात की, पर महाराष्ट्र में यहाँ पे मराठा सेंटिमेंट जो है वो क्या भारतीय जनता पार्टी के अभी थोड़ा अगेंस्ट है? यहाँ पे मरा, मराठा एजिटेशन हुआ, मनोज जरांगे पाटिल जी ने जो है एजिटेशन किया, आज भी कुछ क्लैरिटी है क्या इसमें, क्या मराठा भारतीय जनता पार्टी के साथ है? और ये एक बहुत बड़ा वोट ब्लॉक है यहाँ पे।
देखिए, पूरी मराठा समाज समझता है कि अगर उनके हितों की रक्षा कोई कर सकता है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी।
और मोदी जी और यहाँ पे हमारी महायुति की सरकार, ये जो डबल इंजन सरकार है, यही मराठा हितों का आरक्षण कर सकती है।
जी।
वो जानते हैं कि उनका वोट अगर इधर उधर दे दें तो विफल हो जाएगा, ना कोई चुन के आ पाएगा, ना कोई उनके हितों की रक्षा कर पाएगा। तो मुझे पूरा विश्वास है कि मराठा भाई बहन महाराष्ट्र के मोदी जी के साथ है और मोदी जी को ही समर्थन, आशीर्वाद देंगे।
पीयूष जी, मुंबई नॉर्थ आपकी सीट भारतीय जनता पार्टी का गढ़ रहा है, पिछली बार भी बहुत भारी जीत हुई थी। आ, क्या पिछले बार के मार्जिन को बीट कर पाएंगे आप?
ये तो जनता जनार्दन ही तय करती है क्या बीट कर पाएंगे क्या नहीं, पर अभी तक जो स्नेह, जो आशीर्वाद, जो समर्थन जमीन पे मुझे मिला है, जहां जहां मैं गया हूं मैंने देखा है, झुग्गी झोपड़ी हो, कोई समाज हो, कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है, कोई ऐसा पूरे प्रदेश में, पूरे कॉन्स्टिट्यूएंसी में, क्षेत्र में मेरे को क्षेत्र नहीं दिखा, लोग नहीं मिले जिनका रत्ती भर भी मैंने नेगेटिविटी देखी हो।
जी।
समाज का हर वर्ग आज मोदी जी के साथ जाना चाहता है। ये वोट तो मोदी जी के लिए आशीर्वाद के रूप में उत्तर मुंबई के लोग देंगे। मोदी जी की गारंटी और मेरी, मेरा दृढ़ संकल्प कि मुझे मोदी जी की गारंटी उत्तर मुंबई के लोगों के जीवन तक पहुंचानी है और उत्तर मुंबई को उत्तम मुंबई बनाना है, ये मेरी निष्ठा। मुझे विश्वास है कि बहुत ही अच्छी तरीके से लोग उतरेंगे वोट डालने, पिछली बार से अधिक वोट डालेंगे और वो वोट मोदी जी के लिए डालेंगे।
congress के जो कैंडिडेट हैं भूषण पाटिल, वो कह रहे हैं कि आप आउटसाइडर हैं, थोड़ा मराठी वर्सेस गुजराती कलर भी देने की कोशिश जारी है, इन सब से कुछ फर्क पड़ेगा?
<laughs> ये जब कोई <laughs> ये जब कोई विषयहीन होता है, जिसके पास कोई विषय नहीं हो, कोई प्रिंसिपल पॉलिसी विजन नहीं हो, किसी के पास कोई फॉलोइंग नहीं हो और मुद्दा भी नहीं हो, तो वो इस प्रकार के मुद्दों पे उतर आते हैं।
आप पहली बार मुंबईकर होने के बाद आप अपने को कैसे देखते हैं? जी। जी। जी।
और मजेदार बात देखिए ना, हम सब मुंबई कर रहे हैं, आप भी मुंबई करो, मैं भी मुंबई करूं। कभी आपने अपने आप को दक्षिण मुंबई कर या उत्तर मुंबई कर बोला है क्या? आपके यहाँ इतने लोग हैं इस स्टूडियो में, मैं चाहूंगा आप सभी का एक पोल ले लीजिए। अगर एक भी व्यक्ति ऐसा बोले कि मैं मध्य उत्तर मुंबई कर हूं या मैं उत्तर पूर्व मुंबई कर हूं, हम सब मुंबई कर हैं, हमें शान है, हमें गर्व है हमारे मुंबई कर होने का।
जी। जी। जी।
congress और उद्धव ठाकरे जी शायद मुंबई को भी बांटना चाहते हैं, देश को तो बांटने की उनकी योजना है और नीति है ही, अब वो मुंबई को भी तोड़ना चाहते हैं हिस्सों में और हमारे मुंबईकर को भी एक दूसरे के साथ लड़ाना चाहते हैं। ऐसे ही पार्टी और ऐसे ही व्यक्ति इस प्रकार के वक्तव्य दे सकते हैं। वैसे हास्य की बात है क्योंकि वर्षा गायकवाड़ और मैं, हम दोनों सेम एरिया के हैं। मैं सायन का हूँ, वो धारावी की थी, सटे हुए हैं दोनों, एक ही कॉन्स्टिट्यूएंसी है।
जी जी।
उन्होंने ये आउटसाइडर वाली बात congress की अध्यक्षा के रूप में शुरू की और अब वो स्वयं धारावी छोड़ के बांद्रा सांता क्रूज में आ गई है लड़ने। पता नहीं वो अपने आप को वह इनसाइडर मानते हैं या आउटसाइडर। आदित्य ठाकरे जी बांद्रा में रहते हैं, I think I am sure Mumbaikar सभी जानते हैं।
जी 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 जी।
अब वहां से छोड़ के वर्ली से एमएलए बने, अब पता नहीं वो वर्ली में आउटसाइडर है या इनसाइडर है, ये भी एक देखने वाली बात होगी।
थोड़ा सा हट के दूसरे मुद्दे पे आते हैं। मुंबई में बैठे हुए हैं, यहाँ पे भी तुष-, तुष्टिकरण की बात चल रही है। आ, कोई कह रहा था कि हेमंत करकरे जी को जो है आरएसएस के कोई सिंपथाइजर पुलिस वाले ने मारा, उसको, उसको कसब ने नहीं मारा। इन सब चीज़ों को आप कैसे देखते हैं?
मैं समझता हूँ शर्म की बात है, एक हमारे सेना को तो छोड़ सकती है congress. congress, उद्धव ठाकरे जी, ये जो एमवीए सो कॉल्ड महाविकास अघाड़ी है, इन सब ने कम से कम हमारे सेना बलों का तो मनोबल नहीं तोड़ना चाहिए, उनकी सैक्रिफाइस को तो नहीं बिलिटल करना चाहिए, ऊंचा बना देना चाहिए। आप देखिए, अब बाटला हाउस में भी यही किया था इन्होंने, कश्मीर में भी बार बार हमारे सेनानियों को एक प्रकार से बहुत ही नीचा दिखाया। वो स्टोन थ्रोअर्स उनके लिए अच्छे थे और जो सेना के ऊपर पत्थरबाजी होती थी वो उनको तकलीफ देती थी, इंडिया अलायंस के घटकों को। और अब जब बंद हो गया आर्टिकल 370 हटने के बाद, तो उनको दिखता नहीं है कि कैसे बदलाव आया है लोगों के जीवन में जम्मू कश्मीर। तो मुझे लगता है कि congress आज जब हेमंत करकरे जी के बलिदान को इस प्रकार से तुष्टिकरण की राजनीति से जोड़ती है, या तुकाराम जी के जो शहीद होके जिन्होंने कसब को पकड़ा, या जो मेहनत और दिन रात काम करके उज्जवल निकम जी ने टेररिस्ट को फांसी पे चढ़ाया, या हमारे जो सुरक्षा बलों ने बाकी नौ टेररिस्ट को गन डाउन करके मारा और दो दिन तक मुंबई रैंसम पे था, we were on as, जो हमारे सुरक्षा बलों ने मुंबई को बचाया, इन सब के सैक्रिफाइस को और कितने सारे हमारे मित्र।